गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो देखिए, आज हम लोग करेंगे जीके का मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 सवाल, जो कि एग्जाम्स में बार बार पूछेगा, ठीक है। तो इस सवाल को आप लोग किसी भी हाल में रट लीजिएगा। और एक और चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि जो आपका मार्क्स आता है, मान लीजिए कि आपने 25 सवाल किया, उसमें से आपका कितना मार्क्स आता है वो कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि मुझे पता चल जाएगा कि आप कितना अच्छे कर रहे हैं और आपको मतलब कितना सुधार करना पड़ेगा अभी, ठीक है। और दूसरी चीज़ कि जो लोग अभी तक वीडियो नहीं देखते हैं, आई बटन में जो लिंक हम दिए रहते हैं यानी प्लेलिस्ट का, उसे जाके देखिए, क्योंकि जो बच्चे सोचते हैं कि इस बार मुझे एग्जाम को क्वालिफाई करना है फिर सिलेक्शन लेना है, आप जाके पढ़िए, आराम से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक को। लेकिन टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपको एक और चीज़ बता दूं कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है, ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच जाए। और इंस्टाग्राम पे एक छोटा सा नोट्स दिया जा रहा है, उसे जाके ले लीजिए, क्योंकि वहाँ से भी सात से आठ नंबर आपके एग्जाम्स के लिए फिनिश हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक को। तो देखिए, पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का निर्माण कब हुआ था? ऑप्शन ए में 26 नवंबर 1935 को, बी में 15 अगस्त उन्नीस को, सी में 27 सितंबर 1925 को और डी में 26 जनवरी 1950 को। तो फर्स्ट का हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर, 27 सितंबर 1925 को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का निर्माण हुआ था, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लीजिए टू नंबर प्रश्न में भारतीय जनता पार्टी का स्थापना कब हुआ था? इंपॉर्टेंट सवाल है। ऑप्शन ए में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, बी में 6 अप्रैल 1980 को, सी में 26 जनवरी 1950 को और डी में अन्य। तो टू का हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर, 6 अप्रैल 1980 को भारतीय जनता पार्टी का स्थापना हुआ था, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लीजिए थर्ड नंबर प्रश्न में भारतीय जनता पार्टी का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन ए में नई दिल्ली, बी में गुजरात, सी में झारखंड और डी में महाराष्ट्र। तो थर्ड का हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर, नई दिल्ली, ठीक है। याद रखिएगा, भारतीय जनता पार्टी का मुख्यालय है नई दिल्ली। उसके बाद देखिए फोर नंबर प्रश्न में भारत का पहला विधि और न्याय का मंत्री है। ऑप्शन ए में अशोक कुमार सेन, बी में हंस राज खन्ना, सी में भीमराव रामजी अंबेडकर और डी में अन्य। तो फोर का हो जाएगा option C right answer, Bhimrao Ramji Ambedkar. उसके बाद देख लीजिए फाइव नंबर प्रश्न में योजना आयोग कब बनाई गई? ऑप्शन ए में 1945 को, बी में 1950 को, सी में उन्नीस सौ सैंतालीस को और डी में 1960 को। तो फाइव का हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर, 1950 को योजना आयोग बनाई गई, ठीक है। इंपॉर्टेंट सवाल है। चलिए उसके बाद देख लीजिए सिक्स नंबर प्रश्न में नीति आयोग कब बनाई गई? एक जनवरी 2015 को, बी में 13 अप्रैल 2014 को, सी में 23 जून 2015 को और डी में अन्य। तो सिक्स का हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर, एक जनवरी 2015 को नीति आयोग बनाई गई, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लीजिए सेवन नंबर प्रश्न में, स्वच्छ भारत अभियान कब प्रारंभ हुआ, यानी आरंभ हुआ? एक अप्रैल 2015 को, बी में 9 दिसंबर 2014 को, सी में 2 अक्टूबर 2014 को और डी में 26 जनवरी 2015 को। इंपॉर्टेंट सवाल है। सेवन का हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर, 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत अभियान आरंभ हुआ, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लीजिए एट नंबर प्रश्न में, राष्ट्रीय विकास परिषद कब बनाई गई? सितंबर 1950, अगस्त उन्नीस सौ तिरपन, सी में अगस्त उन्नीस सौ बावन और डी में जनवरी अठारह सौ निन्यानवे। एट का हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर, अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद बनाई गई। चलिए उसके बाद देख लीजिए नाइन नंबर प्रश्न में, अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई है? राजा राम मोहन राय, बी में सुभाष चंद्र बोस, सी में महात्मा गांधी और डी में जवाहरलाल नेहरू। तो नाइन का हो जाएगा option C right answer, Mahatma Gandhi के द्वारा, ठीक है। इंपॉर्टेंट सवाल है, नाइन का हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए उसके बाद देख लीजिए टेन नंबर प्रश्न में, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था? इंपॉर्टेंट सवाल है, टेन का हो जाएगा option A right answer, W C Banerjee, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष था डब्ल्यू सी बनर्जी, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देख लीजिए इलेवन नंबर प्रश्न में, भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट सवाल। दादा भाई नौरोजी, महात्मा गांधी, गोपाल कृष्ण गोखले और डी में सुभाष चंद्र बोस। इलेवन का हो जाएगा option A right answer, Dada Bhai Naoroji को, ठीक है, कहा जाता है भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन। चलिए उसके बाद देख लीजिए ट्वेल्व नंबर प्रश्न में, रॉलेट एक्ट किस वर्ष में पारित हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ उन्नीस में, अठारह सौ उन्नीस में और डी में उन्नीस सौ अंठावन में। तो ट्वेल्व का हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर, 1919 को रॉलेट एक्ट पारित हुआ था, ठीक है। इंपॉर्टेंट सवाल है, पिछली बार एम आर के एग्जाम में पूछा गया है, याद रखिएगा। ट्वेल्व का हो जाएगा ऑप्शन बी 1919 को। चलिए उसके बाद देख लीजिए थर्टी नंबर प्रश्न में, सुभाष चंद्र बोस ने अंग्रेजों के विरुद्ध अपना आंदोलन कहाँ से आरंभ किया, यानी शुरू किया? बर्मा से, जापान से, थाईलैंड से या फिर सिंगापुर से। थर्टीन का हो जाएगा option D right answer, Singapore से उन्होंने आरंभ किया था। चलिए उसके बाद देख लीजिए फोर्टी नंबर प्रश्न में, भारत छोड़ो आंदोलन कांग्रेस ने कब शुरू किया था? 1935, 1950, 1947 या फिर 1942। फोर्टीन का हो जाएगा ऑप्शन डी राइट आंसर, 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन कांग्रेस ने शुरू किया था। चलिए देखिए, अगर, अगर आपको किसी भी प्रश्न में डाउट लगता होगा कि सर की तरफ से गलती है, त्रुटि है, आप सजेशन दीजिएगा, क्योंकि आपका जो सजेशन है मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। क्योंकि हर बच्चे कमेंट करते रहते हैं, सही का भी मैंने देखा हूँ कि सर मैंने भी सही, मतलब कि सही है उसको भी बोलते हैं कि सर गलती है, इसको सुधार दीजिए। आप एक बार गूगल पे पहले चेक कर लीजिए, उसके बाद मुझे इन्फॉर्म दीजिएगा कि सर आपका गलत है या फिर सही है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, आगे देखिए।
फिफ्टीन में है कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, यह किसने कहा था? इंपॉर्टेंट सवाल, रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है, यहाँ पे टैगोर होगा, ठाकुर लिख दिया गया गलती से। बी में लोकमान्य तिलक, सी में लाला लाजपत राय और डी में महात्मा गांधी। फिफ्टीन का हो जाएगा option B right answer, Lokmanya Tilak, ठीक है, याद रखिएगा, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, यह किसने कहा था? लोकमान्य तिलक ने कहा था। फिफ्टीन का हो जाएगा ऑप्शन बी राइट आंसर। चलिए उसके बाद देख लीजिए सिक्सटीन नंबर प्रश्न में, सिक्सटीन में है कि नमक सत्याग्रह के दौरान निम्नलिखित में से कौन गांधी जी से जुड़े? सरदार पटेल, सरोजनी नायडू, गोपाल कृष्ण गोखले और डी में दादा भाई नौरोजी। सिक्सटीन का हो जाएगा option B right answer, Sarojini Naidu, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन में है कि भारत के उत्थान के लिए जन चेतना जगाने हेतु किसने लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की? ऑप्शन ए में दादा भाई नौरोजी, बी में महात्मा गांधी, सी में पंडित जवाहरलाल नेहरू और डी में रविंद्रनाथ टैगोर। यहाँ पे रविंद्रनाथ टैगोर होगा, ठाकुर गलती से हो गया है। तो सेवनटीन का हो जाएगा ऑप्शन ए राइट आंसर, ठीक है, सेवनटीन का ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर, दादा भाई नौरोजी। चलिए उसके बाद देखिए एटीन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से त्याग पत्र देने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित की स्थापना की। इंपॉर्टेंट सवाल है, Krishak Praja party, Congress Samajwadi party, C में स्वराज पार्टी या फिर फॉरवर्ड ब्लॉक। एटीन का हो जाएगा option D right answer, forward bloc, ठीक है, याद रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से त्याग पत्र देने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने स्थापना किसकी की भैया? फॉरवर्ड ब्लॉक की, याद रखिएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए उसके बाद देख लीजिए नाइनटीन नंबर प्रश्न में, नाइनटीन में है कि निम्नलिखित में से कौन आज़ाद हिंद फौज के एक प्रमुख अधिकारी थे? ठीक है, अधिकारी थे शहनवाज खान, खान अब्दुल गफ्फार खान, सी में डब्ल्यू सी बनर्जी और डी में इनमें से कोई नहीं। नाइनटीन का हो जाएगा option A right answer, Shahnawaz Khan, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए ट्वेंटी नंबर सवाल इंपॉर्टेंट सवाल है, फुट डालो और राज करो की नीति अपनाई थी लॉर्ड माउंटबेटन, बी में लॉर्ड विलियम बेंटिक, सी में लॉर्ड कर्जन और डी में लॉर्ड क्रिप्स। तो ट्वेंटी का हो जाएगा option C right answer, Lord Curzon के काल में, ठीक है। फुट डालो और राज करो यह नीति अपनाई थी किसने? लॉर्ड कर्जन ने, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिए ट्वेंटी वन में, ट्वेंटी वन में है कि सुभाष चंद्र बोस ने कब कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दिया? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ उनचालीस, उन्नीस सौ सैंतीस। ट्वेंटी वन का हो जाएगा ऑप्शन सी राइट आंसर, उन्नीस सौ उनचालीस को सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दिया था, ठीक है। इंपॉर्टेंट सवाल है, ट्वेंटी वन का हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, याद रखिएगा ट्वेंटी वन का ऑप्शन सी। देखिए ट्वेंटी का सी, ट्वेंटी वन का भी सी, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिए ट्वेंटी टू में स्वतंत्रता संग्राम में गांधी जी ने किसका किसान आंदोलन प्रारंभ किया? ठीक है, ऑप्शन ए में है साबरमती से, बी में बारदोली से, सी में चंपारण से और डी में बिजौलिया से। तो ट्वेंटी टू का हो जाएगा option C right answer Champaran से। इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। देखिए twenty option C, twenty one option C, twenty two option C. चलिए उसके बाद देखिए ट्वेंटी थ्री में 1935 के भारत सरकार का अधिनियम किस निर्णय से संबंधित है? इंपॉर्टेंट सवाल है। ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा ऑप्शन सी प्रांतीय स्वायत्तता से। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फोर में कि 1950 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी को किसने आरंभ किया? Gopal Krishna Gokhale, B Mahatma Gandhi, C Motilal Nehru और डी में डी में लोकमान्य तिलक। तो 24 का हो जाएगा option A right answer, Gopal Krishna Gokhale ने आरंभ किया। 1950 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की? गोपाल कृष्ण गोखले ने। याद रखिएगा 24 का ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। चलिए उसके बाद देखिए 25 में इंपॉर्टेंट सवाल है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? एम के गांधी ने, एस बी बोस ने, सी में एल एल राय ने और डी में इनमें से कोई नहीं। 25 का हो जाएगा option B right answer, S C Bose ने। याद रखिएगा दिल्ली चलो का नारा दिया था। तो ये रहा आज का 25 सवाल। अगर आप लोग को किसी भी प्रश्न में डाउट बना होगा कि सर की तरफ से गलती है या फिर त्रुटि है तो आप मुझे सजेशन दीजिएगा, क्योंकि आपका जो सजेशन है मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, चलिए रिवाइज करवा देते हैं। अगर जो लोग एग्री होंगे तो बोलिएगा हम एग्री हैं, और जो लोग एग्री नहीं होंगे तो लिखिएगा not agree. ठीक है, चलिए देखते हैं पहला प्रश्न से। देखिए पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का निर्माण कब हुआ था भैया? फर्स्ट का हो जाएगा ऑप्शन सी 27 सितंबर 1925 को हुआ था। चलिए उसके बाद देखिए टू में भारतीय जनता पार्टी का स्थापना कब हुआ था? टू का हो जाएगा ऑप्शन बी 6 अप्रैल 1980 को हुआ था। टू का हो जाएगा ऑप्शन बी 6 अप्रैल 1980। चलिए उसके बाद देखिए थर्ड में भारतीय जनता पार्टी का मुख्यालय कहाँ है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नई दिल्ली है। चलिए उसके बाद देखिए फोर में भारत का पहला विधि और न्याय का मंत्री है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भीमराव रामजी अंबेडकर। उसके बाद देखिए फाइव में योजना आयोग कब मनाई गई? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1950 को मनाई गई। याद रखिएगा योजना आयोग 1950 को मनाई गई। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न सिक्स में कि नीति आयोग कब मनाई गई भैया? सिक्स का हो जाएगा ऑप्शन ए एक जनवरी 2015 को मनाई गई। उसके बाद देख लीजिए सेवन नंबर प्रश्न में स्वच्छ भारत अभियान कब आरंभ हुआ? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2 अक्टूबर 2014 को। चलिए उसके बाद देखिए एट नंबर प्रश्न में राष्ट्रीय विकास परिषद कब मनाई गई? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अगस्त उन्नीस सौ बावन को मनाई गई। एट का हो जाएगा ऑप्शन सी। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन एट नाइन में है कि अखिल भारतीय हरिजन संघ की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महात्मा गांधी के द्वारा। चलिए उसके बाद देखिए टेन नंबर प्रश्न में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अध्यक्ष कौन था भैया? राइट आंसर हो जाएगा option A W C Banerjee थे। चलिए उसके बाद देखिए इलेवन में भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी के कहा जाता है। उसके बाद देखिए ट्वेल्व नंबर प्रश्न में रॉलेट रॉलेट एक्ट किस वर्ष में पारित हुआ? राइट आंसर हो जाएगा ट्वेल्व का ऑप्शन बी, याद रखिए 1919 में पारित हुआ था। ठीक है, इलेवन का हो जाएगा ऑप्शन ए और ट्वेल्व का हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए उसके बाद देखिए थर्टी नंबर प्रश्न में सुभाष चंद्र बोस ने अंग्रेजों के विरुद्ध अपना आंदोलन कहाँ से आरंभ किया? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिंगापुर से। चलिए उसके बाद देखिए फोर्टीन में भारत छोड़ो आंदोलन कांग्रेस ने कब शुरू किया था? फोर्टीन का हो जाएगा ऑप्शन डी 1942 को। उसके बाद देखिए फिफ्टीन में स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह किसने कहा था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लोकमान्य तिलक ने कहा था। उसके बाद देखिए सिक्सटीन में नमक सत्याग्रह के दौरान निम्नलिखित में से गांधी जी, निम्नलिखित में से कौन गांधी जी से जुड़े? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सरोजनी नायडू। चलिए अगला प्रश्न देखिए सेवनटीन में भारत के उत्थान के लिए जन चेतना जगाने हेतु किसने लंदन में East India East India Association की स्थापना की? सेवनटीन का हो जाएगा ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी। चलिए अगला प्रश्न देखिए एटीन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से त्याग पत्र देने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित की स्थापना की। एटीन का हो जाएगा ऑप्शन डी फॉरवर्ड ब्लॉक की। चलिए अगला प्रश्न देखिए नाइनटीन में निम्नलिखित में से कौन आज़ाद हिंद फौज के एक प्रमुख अधिकारी थे? नाइनटीन का हो जाएगा ऑप्शन ए शाहनवाज खान थे। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिए ट्वेंटी में फुट डालो और राज करो की नीति अपनाई थी। ट्वेंटी का हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड कर्जन। चलिए अगला प्रश्न देखिए ट्वेंटी वन में सुभाष चंद्र बोस ने कब कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दिया था? ट्वेंटी वन का हो जाएगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनचालीस में दिया था। ठीक है, ट्वेंटी वन का हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न देखिए ट्वेंटी टू में स्वतंत्रता संग्राम में गांधी जी ने किसान आंदोलन किसान आंदोलन प्रारंभ किया था। ट्वेंटी टू का हो जाएगा ऑप्शन सी चंपारण से। याद रखिएगा ट्वेंटी टू का हो जाएगा ऑप्शन सी चंपारण से। चलिए उसके बाद देखिए ट्वेंटी थ्री में 1935 के भारत का भारत सरकार का अधिनियम किस निर्णय से संबंधित है? राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन सी प्रांतीय स्वायत्तता से। चलिए अगला प्रश्न देखिए ट्वेंटी फोर में उन्नीस सौ उन्नीस सौ पाँच में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी को किसने आरंभ किया? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या ट्वेंटी फोर का ए, गोपाल कृष्ण गोखले। उसके बाद देखिए लास्ट प्रश्न है ट्वेंटी फाइव, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? राइट आंसर हो जाएगा option B, S B Bose ने दिया था, ठीक है। तो ये रहा आज का ट्वेंटी फाइव सवाल। अगर आप लोग ये वीडियो पसंद आए तो please like करें, शेयर करें, कमेंट करें और लिंक डिस्क्रिप्शन में सब चीज़ का है, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक, मतलब सब चीज़ का है, आप जाके फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले समय में यानी एक से दो दिन में देखिए टेलीग्राम पे तो पीडीएफ डेली अपडेट किया जाता है डेली, तो जो लोग अभी तक नहीं जानते हैं कि डेली अपडेट किया जाता है करंट अफेयर्स का, तो आप जाके वहाँ पे जुड़ सकते हैं। Gyan Jyoti Ashish tutorial से भी आप सर्च करके जुड़ सकते हैं, ठीक है। और मेरा लिंक होगा इसी का, क्या चीज़ का बोल बता रहा हूँ, इंस्टाग्राम का, जाके वहाँ पे भी आप लोग जुड़ सकते हैं और वहाँ पे भी आपको दिया जा रहा है नोट्स, उसे भी जाके ले लीजिएगा, क्योंकि सात से आठ नंबर आपके एग्जाम्स के लिए फिनिश हो जाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, और बता देता हूँ कि आपको वीडियो मिलेगी डायरेक्टली शाम को एक बार, ठीक है, क्योंकि मैं जा रहा हूँ थोड़ा सा काम करने और मतलब कि मतलब कि कॉलेज जा रहा हूँ, थोड़ा कुछ काम है, कागज़ का कुछ मतलब सर्टिफिकेट इधर उधर हो गया है तो उसको कुछ बनवाना है, फिर कुछ देखते हैं, तो वही जा रहा हूँ करवाने, आएंगे शाम को और शाम को आने के बाद आपको एक वीडियो प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं उसी टाइम मिल, ठीक। Thank you so much, bye bye, take care, all the best.